राजस्थान के दो दिग्गजों में से एक दिग्गज का धरने पर बैठना ये वाकई बताता है कि राजस्थान की राजनीति किस तरफ जा रही है। नमस्कार, मैं हूं रौनक पारेख और आप देख रहे हैं ट्रेंडिंग टॉक शो। इस शो के अंदर हम उन राजनीतिक मुद्दों पर बात करते हैं जिनका सीधा सरोकार जनता से है, क्योंकि जनता का जुड़ाव भी राजनीति से हल्का रहता ही है। फिलहाल हमारे साथ मौजूद है हमारे मुख्य अतिथि विशाल सूर्यकांत शर्मा, जो लगातार आपसे मिलते रहेंगे, लगातार राजस्थान की राजनीति पर विश्लेषण है वो बताते रहेंगे कि आखिर राजस्थान की राजनीति किस जगह पर जा रही है। सीधा पहला सवाल कि सचिन पायलट धरना क्यों दे रहे हैं?
सचिन पायलट धरना क्यों दे रहे हैं? इस एक लाइन के अंदर मुझे लगता है पूरे राजस्थान की राजनीति का आ, आ, खाका है वो नजर आता है। इस सवाल के जवाब के कई हिस्से हैं रौनक। पहला हिस्सा ये कि सचिन पायलट धरना इसलिए दे रहे हैं क्योंकि मौजूदा जो मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, वो उनको पूछ नहीं रहे हैं। उन्होंने दो लेटर हैं वो जारी किए प्रेस कॉन्फ्रेंस में और ये कहा कि मैंने मांग की है लगातार, लेकिन मेरी मांग का जवाब नहीं आया है। उन्होंने कोशिश की वीरांगना के मुद्दे पर उनको कहीं ना कहीं बीच में लिया जाए, बातचीत के अंदर वो पूरे, पूरे माहौल जो राजनीति का था उसके केंद्र में आए, लेकिन उनकी सुनवाई वहाँ भी नहीं हुई। दूसरा उनका मुद्दा ये था सबसे बड़ा कि उन्होंने मांग उठाई थी जयपुर ज़िले को दो हिस्सों में बांटने की। वो जो तबका विरोध कर रहा था या अपनी मांग रख रहा था उसके अंदर भी सचिन पायलट को दे, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हुई। इसके बाद डॉक्टर्स हड़ताल का मामला हुआ, तब भी सुनवाई नहीं हुई। ऐसे में और जब राहुल गांधी की संसद सदस्यता रद्द कर दी गई, मकान उनको खाली करने का नोटिस जारी किया, इसके बाद कांग्रेस ने पूरे देशव्यापी प्रदर्शन की, आंदोलन की बात कही, उसमें सचिन पायलट है वो कहीं नहीं थे, वो नेपथ्य के अंदर रहे। उनको न तो प्रदेश नेतृत्व की ओर से जोड़ा गया, न वो खुद उन्होंने इच्छा जताई, वो अपनी मांग पर ही अड़े रहे थे। और अभी तक सचिन पायलट की आला कमान के आ, से एक ही शिकायत थी कि जिन लोगों ने विधायक दल की बैठक नहीं होने दी उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। वो कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, यह आला कमान से सवाल पूछते पूछते आला कमान से भी जब जवाब नहीं मिला तो सचिन पायलट ने एक तरह से अपना शक्ति प्रदर्शन करने का और शक्ति के परीक्षण करने का एक दाव आजमा लिया है। 11 अप्रैल को सचिन पायलट शहीद स्मारक पर धरने देने की बात कर रहे हैं।
अब तक सचिन पायलट के लिए ये भी ज़रूरी था कि उनके साथ कौन है कौन नहीं है, इसका एक तरह से परीक्षण भी हो जाएगा। तो 11 अप्रैल राजस्थान की राजनीति में वो अहम तारीख होगी, खासतौर से कांग्रेस के गलियारों में, कि जिसमें तय हो जाएगा कि कौन लोग सचिन पायलट के साथ में हैं, कौन सचिन पायलट के आ, अलग अशोक गहलोत के साथ में जुड़े हुए हैं, इंटैक्ट अशोक गहलोत के से हैं। तो एक सवाल का इसका एक हिस्सा तो यह है रौनक, इसका दूसरा हिस्सा यह है कि अशोक गहलोत की कार्यशैली को उन्होंने इस बार टारगेट किया है। और दिलचस्प बात यह है कि सचिन पायलट ने भारतीय जनता पार्टी और ख़ास तौर से भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे, उनके कार्यकाल के दौरान कथित रूप से हुए घोटाले और मामलों का जिक्र उन्होंने छेड़ा है और कहा है कि इन पर कार्रवाई होनी चाहिए। ये बात सही है कि जोर शोर से सत्ता में आई थी कांग्रेस, इसी बात को कहते हुए कि भ्रष्टाचार हुआ भयंकर और हम इसकी जांच करवाएंगे। इसके बाद माथुर आयोग बना, उस माथुर आयोग के अंदर आ, आ, उसके अंदर जुडिशियल पावर उस रूप में नहीं थी, एक कमेटी बनी थी, उसका उसका जो फॉर्मेशन है उसके आ, उस उसके फॉर्मेशन की प्रक्रिया पर हाई कोर्ट ने भी सवाल उठाया और माथुर आयोग एक तरह से निस्तेज हो गया, उसकी भूमिका कुछ नहीं रही। उस वक्त में जोर शोर से आरोप लगे नाइन्टी बी के, करप्शन के, तमाम चीज़ों के आरोप लगे और ऐसा लगा था कि अशोक गहलोत वाकई इस पर कार्रवाई करेंगे। लेकिन अशोक गहलोत की राजनीति का मिजाज अलग है। वो लगातार ये कहते रहे हैं, उस वक्त भी उन्होंने कहा कि हमने जानबूझकर माथुर आयोग को उस उसके अंदर वो क्लॉज नहीं डाले जिसमें उनको सम्मन का अधिकार मिलता, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री को सम्मन तलब किया जाता, वो वहाँ पर उस आयोग के सामने पेश होते, तो वो जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको माथुर आयोग को उस रूप में वो नहीं दे पाए थे। और उन्होंने ये सोची समझी रणनीति के तहत ये किया था। वो कह रहे हैं कि चुनाव के अंदर हम मुद्दे उठाते हैं, उन मुद्दाओं मुद्दों को जनता एक्सेप्ट करती है और आखिरकार लोकतंत्र में यही होता है कि जो चुनी हुई सरकार है उसके मामलों को इस तरह से विपक्ष उजागर करे कि चुनाव से चुनाव के अंदर जब वो उतरे मैदान में तब वो सत्ताधारी पार्टी है वो चुनाव हार जाए और हमारे जो मुद्दे हैं वो आ जाए। सरकार का कार्यकाल पाँच साल का होता है। गहलोत से तब भी पूछा गया था तो कह रहे थे कि मैं अपना जो समय है वो उस रूप में व्यर्थ नहीं करना चाहता, पाँच साल का विकास के कई काम होने चाहिए। लेकिन इन तमाम मुद्दों के ऊपर सचिन पायलट अंदर खाने में पत्र लिखते रहे, लेकिन मुखर होकर कभी उन्होंने उस रूप में जिक्र नहीं किया। तीसरा जो बड़ा कारण है इसमें ये कि बड़ा दिलचस्प संयोग है, कांग्रेस के अंदर भारतीय जनता पार्टी पर दो तरह से वार हो रहे हैं। एक वार है मुख्यमंत्री गहलोत कर रहे हैं और उनके वार के निशाने पर मुख्य रूप से गजेंद्र सिंह शेखावत और ये जो नई जो टीम है वो रहती है।
गहलोत कर रहे हैं। वो
वसुंधरा राजे पर वो उस रूप में अटैक है वो नहीं करते। उनको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में बहुत कुछ उथल पुथल चल रही है, वसुंधरा राजे कितनी प्रासंगिक रहेंगी नहीं रहेंगी। एक बार वो तय हो जाए कि हमारा चुनाव किसके खिलाफ हमको लड़ना है, इसके बाद वो दुश्मन कौन होगा अशोक गहलोत राजनीतिक प्रतिद्वंदी कौन होगा इसकी तलाश कर रहे हैं, उसके मुताबिक वार कर रहे हैं। उनको लगता है गजेंद्र सिंह शेखावत को आगे किया गया है तो उनके ऊपर वो लगातार हमलावर हो रहे हैं और वसुंधरा राजे का नाम कभी सीन में नहीं आ रहा है। और दूसरी तरफ सचिन पायलट हैं, वो वार कर रहे हैं जो गजेंद्र सिंह शेखावत और उनके जो संजीवनी मामले और तमाम जो कथित रूप से मामले हैं उनको वो नहीं छू रहे, वो वसुंधरा राजे के मामले चुन रहे हैं। तो ये चुन रहे हैं। तो ये अपने आप में बड़ा दिलचस्प है कि कांग्रेस के जो अटैक के तरीके हैं वो भी अलग हैं, उसके अंदर भी कोई एक तरह से जुड़ाव नज़र नहीं आता। क्या गहलोत करना चाहते हैं, क्या पायलट करना चाहते हैं, क्या रंधावा उस दोनों के बीच में संतुलन कैसे कर पा रहे हैं, क्या गोविंद सिंह डोटासरा कर रहे हैं, क्या आला कमान चाह रहा है, तो कहीं भी वो तस्वीर का रुख है वो साफ नहीं हो रहा है। ये एक महत्वपूर्ण बात है। और एक और जो जवाब था, मैं हालांकि बहुत लंबा जवाब हो गया आपका, एक सवाल था लेकिन एक लाइन का बड़ा सवाल है, उसमें पंच बहुत था और उसके कई जवाब हो सकते हैं।
बिल्कुल।
महत्वपूर्ण बात यह कि सचिन पायलट ने ये बात तय थी, जो हम लगातार ट्रेंडिंग टॉक शो में हम बात कर रहे थे कि सचिन पायलट है कुछ अलग करने वाले हैं, राजस्थान की राजनीति में कुछ अलग होने वाला है, अगले दो महीने कुछ चुनौतीपूर्ण रहेंगे, राजनीतिक घटनाक्रम वहां पर तेजी से बदलेंगे। हम लगातार ये बात कहते रहे हैं, जो हमारे व्यूअर हैं ट्रेंडिंग टॉक शो के अंदर पंजाब केसरी में लगातार देख रहे हैं, दो दिन से बड़ी संख्या में देख रहे हैं, उस बात से वाकिफ हैं कि मैंने क्या कहा था दो दिन के जो हमारे शो के अंदर। मैं उसी बात पे कायम हूँ। सचिन पायलट ने आज जो मुद्दा उठाया है वो मुद्दा बता रहा है कि सचिन पायलट कांग्रेस के खिलाफ हो जाएंगे, गहलोत के खिलाफ हो जाएंगे, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी के अंदर वो नहीं जाने वाले, क्योंकि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के करप्शन का मुद्दा एक तरह से उठाया है और भारतीय जनता पार्टी भी अब उस, उस सचिन पायलट के विरोध की जाजम पर जाकर नहीं बैठ सकती। मुझे जानकारी हमें थी लगातार, और जिस तरह के स्टेटमेंट आ रहे थे कि राजेंद्र राठौड़ का बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर था सचिन पायलट के जन्मदिन पर जिस तरह से भीड़ उमड़ी थी, और उस वक्त राजेंद्र राठौड़ का ये पॉलिटिकल एक बयान भी आया था कि इतने जनाधार का नेता है, कांग्रेस के अंदर उपेक्षा का शिकार है, तमाम चीज़ें।
हम्म,
अब जो जो सहानुभूति जता रहे थे, अब नेता क्या कहेंगे, क्योंकि सचिन पायलट ने सीधा अटैक कर दिया है वसुंधरा राजे के मामलों पर।
अब क्या
अब वसुंधरा राजे के खिलाफ क्या नेता प्रतिपक्ष बोलेंगे, कौन बोलेगा इस पूरे मुद्दे? तो बीजेपी है वो बिल्कुल अब चुप्पी साध लेगी इस पूरे मामले में, और इसको कांग्रेस का अंदरूनी मामला बताया जाएगा। तो इसके कई पहलू हैं आपके एक, एक इस सवाल के जवाब में। 11 अप्रैल का दिन बड़ा महत्वपूर्ण है कांग्रेस की राजनीति के लिहाज से, राजस्थान की राजनीति के लिहाज से।
आपने तमाम जो बातें बताई उसमें से भी कई सवाल निकल रहे हैं। पहला मेरा सवाल है कि आखिर क्यों मुख्यमंत्री गहलोत सचिन पायलट के इन तमाम पत्रों की अनदेखी कर रहे हैं? सबसे बड़ा सवाल है कि इन पत्रों की अनदेखी करना, क्या सरकार ने जो वादे किए हैं उस पर खरा नहीं उतरना चाहते मुख्यमंत्री गहलोत?
देखिए, जब राजनीतिक प्रतिद्वंदी सामने होता है और जब राजनीतिक प्रतिद्वंदी भी सेलेक्टिव परसेप्शन के साथ में, सेलेक्टिव परसेप्शन के साथ में अगर स्टेटमेंट देता है, तब हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। अशोक गहलोत इस बात को समझते हैं। जब मैं कह रहा हूं सेलेक्टिव परसेप्शन, इसका मतलब क्या है ये समझिए। आपको जो मुफीद करता है उसी मुद्दे को आप उठाएंगे। बजट अशोक गहलोत का अच्छा बजट था, इसमें कोई दो राय नहीं है। बतौर कांग्रेसमैन सचिन पायलट का स्टेटमेंट खुलकर आना चाहिए था कि इस बजट पर उनकी प्रतिक्रिया है, लेकिन क्या है, लेकिन उन्होंने प्रतिक्रिया दी भी तो वो बहुत दबे स्वर में होगी, कोई खुलकर इस रूप में प्रतिक्रिया सामने नहीं आई। इसी तरह वीरांगनाओं का मुद्दा है, आप वीरांगनाओं का मुद्दा वो उठा रहे हैं जो कि किरोड़ीलाल मीणा उठा रहे हैं, और किरोड़ीलाल मीणा प्लानिंग के तहत आपके घर के बाहर वहां पर धरना दे रहे हैं और आप उसको लेकर चिट्ठी लिख रहे हैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को। हुआ क्या, जिस तरह से मुद्दा पूरा डिफ्यूज हुआ, भारतीय जनता पार्टी के लिए बाउंस बैक हुआ। वीरांगनाओं के मुद्दे पर आखिर वीरांगनाओं को मिला क्या? उल्टा ये मुद्दा जिस रूप में उठा, सचिन पायलट के घर पे पूरा धरना हुआ, किरोड़ीलाल मीणा ने अगुवाई की और किरोड़ीलाल मीणा की का जो ओवर एक्टिविज्म था इस पूरे मुद्दे पर, उसने सतीश पूनिया और वर्सेस किरोड़ी लाल मीणा कर दिया और भारतीय जनता पार्टी के अंदर रिफ्ट हो गई। तो सचिन पायलट वो समझ ही नहीं पाए कि आखिर ये वीरांगनाओं का मुद्दा है, उसको अशोक गहलोत ने किस तरह से टैकल कर लिया। वहाँ मुद्दे की बात है। जयपुर जिला, डॉक्टर्स हड़ताल, ऐसे तमाम मामले हुए। सचिन पायलट ने जानबूझकर उन दुखती रग पर हाथ दिया जिसका जवाब वाकई अशोक गहलोत उस वक्त नहीं दे सकते थे या नहीं देना चाहते थे। अगर सचिन पायलट बैलेंस थॉट के साथ में विरोध करते तो शायद अशोक गहलोत के लिए और ज़्यादा मजबूरी हो जाती कि सचिन पायलट का जवाब दें। अब अशोक गहलोत के पास लगातार वो बहाने है कि देखिए वीरांगनाओं का मुद्दा बीजेपी का था, सचिन पायलट उसमें पत्र लिख रहे हैं, पेपर लीक का मामला है बीजेपी उठाती है, आप उसके अंदर कूद रहे हो अपनी सरकार के खिलाफ। तो ये बड़ा एक विषय है। और यहाँ पर जो आज के घटनाक्रम के बाद में गहलोत समर्थकों से भी बात हुई, पायलट के समर्थकों से भी बातचीत हुई है। एक बड़ा पॉइंट है नैतिक रूप से और पार्टी के लिहाज से भी, सचिन पायलट के पास भी है और अशोक गहलोत के पास भी है। अशोक गहलोत ये कह रहे हैं कि देश के इतिहास में, कांग्रेस के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक पार्टी का अध्यक्ष, एक पार्टी का अध्यक्ष, प्रदेशाध्यक्ष, वो दूसरी पार्टी के साथ साजिश में कथित रूप से मिल जाए और मानेसर जाके अपने विधायकों को, अपने लोगों को वहां पर बुला ले और अपनी सरकार को गिराने की साजिश करे। वो कह रहे हैं किसी और ओहदे पे होते, आप मंत्री होते, डिप्टी सीएम होते तब भी चल जाता। वो पॉलिटिकल, आप संगठन के सबसे बड़े चेहरे हो राजस्थान के अंदर, आपने ये घटनाक्रम कैसे कर दिया? इसके बाद से अशोक गहलोत ने और उनके कैंप ने मान लिया कि सचिन पायलट की वो मॉरल अथॉरिटी अब है नहीं कि हमारी सरकार की खिंचाई करे, हमारे, हमें कोई सलाह दे, क्योंकि उन्होंने वो एक्ट कर लिया जो देश में कांग्रेस के इतिहास में कभी नहीं हुआ। इधर पायलट ये कहते हैं कि आपने भी तो सीएलपी लीडर की मीटिंग नहीं होने दी, जब अजय माकन यहाँ पर आए थे और ये था कि विधायक दल की बैठक होगी, आपके समर्थक विधायकों ने इस तरह से बगावत कर दी आला कमान के सामने, ऐसी भी नज़ीर कहीं नहीं मिलती। तो दोनों की तरफ से जो एक्सट्रीम कदम उठा लिए गए हैं, अब एक दूसरे के लिए मॉरल रिस्पॉन्सिबल है नहीं कि वो आपकी बात का मैं जवाब दूं, मैं आपकी बात का आप जवाब दें। उसके लिए ज़रूरी होती है कि एक सम्मान हो आपस में परस्पर और एक तरह से एक नैतिक दबाव हो कि सचिन पायलट हैं, पार्टी के पूर्व अध्यक्ष हैं, उप मुख्यमंत्री हैं, विधायक हैं, उस नाते वो अगर पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, वो अगर कुछ पूछ रहे हैं राज्य सरकार से तो मुख्यमंत्री को जवाब देना चाहिए, अगर आम परिस्थितियां होती और गहलोत देते। उधर गहलोत आ, आ, वो लगातार उनको पता है कि ये उन इशू को उठा रहे हैं जिससे सरकार को परेशानी हो रही है, तो उन उन बातों का जवाब दे के जब अपनी मॉरल वो अथॉरिटी खो चुके हैं आ, सचिन पायलट आला कमान के सामने, कांग्रेसमैन के सामने बतौर अध्यक्ष आपने पाला बदलने की कोशिश की, तो फिर वो उन सवालों का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझते। तो दोनों तरफ ऐसी खींचतान है और ऐसी रस्साकशी है, धर्म युद्ध है। राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में धर्म युद्ध है रौनक, जिसमें सचिन पायलट को पता है कि वो सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, लेकिन उनको वो करना है जो उनके समर्थक चाहते हैं।
चाहते हैं,
जो सोशल मीडिया पे इस वक्त हम देखते हैं, हमारे जो ट्रेंडिंग शो के अंदर जिस तरह से रिएक्शन आता है, वही तो एक प्रेशर है, वही तो एक नेता के ऊपर प्रेशर है कि देखिए उनके कार्यकर्ता क्या चाहते हैं। तो सचिन पायलट खुद नहीं कर रहे, उनसे उनके कार्यकर्ता, उनके समर्थक हैं, वो उनसे सब कुछ करवा रहे हैं, जिसमें सचिन पायलट के पास अब पीछे मुड़कर देखने का रास्ता नहीं है, वो आगे ही चलते जाएंगे, जिस रूप में चलते जाएंगे। और गहलोत सरकार की जो विधायक हैं, उन्होंने जिस तरह से पूरे मुख्यमंत्री गहलोत का साथ दिया एक तरह से, और अब जिस तरह से वो दबाव बना रहे हैं अपने कामों को लेकर, अपनी चीज़ों को लेकर, अपनी राजनीति को लेकर, अशोक गहलोत भी कहीं ना कहीं लाचार हैं, मजबूर हैं अपने विधायकों के आगे कि आखिर क्या किया जाए। इन्होंने साथ तो पूरा दिया है, इन्होंने सरकार तो गिरने नहीं दी।
बिल्कुल
राजस्थान और छत्तीसगढ़ दो ही तो ऐसे राज्य थे जहां पर कांग्रेस का झंडा बुलंद था, और उस वक्त में सरकार गिर जाती तो क्या पॉलिटिकल मैसेज होता, क्या राहुल गांधी करते, क्या सोनिया गांधी करती, क्या आला कमान करता।
कांग्रेस का झंडा बुलंद है,
आला कमान के सामने अशोक गहलोत ने सरकार बचा के अपना कद बढ़ा दिया। आप मुझसे सहमत हो या नहीं हो, लेकिन मैं पॉलिटिकल आज का जो सिनेरियो है उसमें मोस्ट रिलेवेंट पर्सन हूं।
पर्सन हूँ।
कास्ट की राजनीति नहीं करते, लेकिन कांग्रेस के अंदर ओबीसी का कोई दूसरा चेहरा नहीं है अशोक गहलोत के अलावा, ये भी सच है।
जिस तरह आपने बात करी कि विपक्ष के पास सीएम का चेहरा नहीं है, लेकिन अमूमन अगर देखा जाए तो लगातार बीजेपी की ओर से वसुंधरा राजे के समर्थक हैं, वो लगातार कहते हैं कि अगर बीजेपी में कोई बड़ा चेहरा है तो वो केवल वसुंधरा राजे ही है।
नहीं, आ, बात बीजेपी की हो रही है तो इसमें कोई शक नहीं है कि वसुंधरा राजे का कद राजस्थान में बहुत बड़ा है और उस उन उस कद के आगे पीछे कोई दूसरा नेता है, फिलहाल कोई खड़ा नहीं होता। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि ये वसुंधरा राजे का पहला कार्यकाल याद कीजिए, जब वो पहली बार यहाँ पर आई थी राजस्थान में, उनको कोई पहचानता नहीं था, तब भी वो जगह मिली। तो कई बार ओहदे जो मिलते हैं, जो पद मिलते हैं, वो भी दायरा बढ़ा देते हैं, वो भी वर्चस्व बढ़ा देते हैं। नो डाउट वसुंधरा एक करिश्माई नेता है राजस्थान की राजनीति के अंदर और उनके बिना भारतीय जनता पार्टी आज खड़े होने की बात नहीं कर सकती। खास तौर पे चुनावी राजनीति के अंदर जीत का जो फॉर्मूला उनके पास में है वो किसी नेता के पास में नहीं है। अब मुद्दा ये है कि भारतीय जनता पार्टी अब ये जो चाह रही है, क्योंकि सतीश पूनिया के टाइम में पार्टी एक है उसके अंदर बिल्कुल रिफ्ट नजर आ रही थी, वसुंधरा समर्थक वर्सेस अगेंस्ट जो लीडर।
अगेंस्ट
अब सीपी जोशी को लाके उन्होंने एक न्यूट्रल फेस है वो बनाने की कोशिश की है, जिसमें सबको साधा जा रहा है, जातिगत समीकरण साधे जा रहे हैं, तमाम चीज़ों को देखा जा रहा है। सीपी जोशी ब्राह्मण चेहरा है, उनको अध्यक्ष बना दिया गया। विपक्ष के नेता प्रतिपक्ष के रूप में राजेंद्र राठौड़ है, राजपूत कम्युनिटी के हैं, उनको वहाँ पे मौका मिल गया है। जाट कम्युनिटी से उपनेता आपने बना दिया। सीएम फेस है, आ, वो कोई रहेगा नहीं, लेकिन चुनाव संचालन समिति का अध्यक्ष अपने आप में बड़ा बड़ा ओहदा है। तो एक तरह से भारतीय जनता पार्टी भी इस मामले में संभल के चल रही है कि हमें किसी एक नेता पे दाव लगाने के बजाय पूरी भारतीय जनता पार्टी का संगठन है उसको मैदान में उतारा जाए, सब नेताओं को अलग अलग जिम्मेदारी दी जाए, मोदी का जो चेहरा उनका नाम है उसको सामने रखा जाए और राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, धार्मिक रूप से जितने भी तरीके से संवेदनशील मुद्दे हैं, तमाम लोगों को इश्यूज़ को जितना आप कुरेदेंगे उतना कांग्रेस के लिए मुसीबत होगी। और हमने देखा लगातार इस बात को लेकर मुद्दे उठी उठ भी रहे हैं। उदयपुर के अंदर ध्वजा का मामला है कि कोई धार्मिक ध्वजा है दो महीने तक नहीं लगाएगा, इसका जिस तरह से विरोध भारतीय जनता पार्टी कर रही है वो ये बताता है कि भारतीय जनता पार्टी किस मुद्दे की तरफ जा रही है, किन मुद्दों की तरफ उसका फोकस रहेगा। या बालोतरा के अंदर एक युवती को जलाने का मामला था, वो जिस रूप में उसको उठाया जा रहा है।
मामला है।
तो अब क्या है कि 360 डिग्री जो भी मुद्दे हाथ में लगेंगे भारतीय जनता पार्टी सरकार को घेरने के लिए वो उठाएगी और वो पूरी तैयारी कर चुकी है। वो मुद्दों को उस रूप में ले जाएगी कि नेतृत्व का मुद्दा गौण हो जाए, कोई ये सवाल ना पूछे कि कौन मुख्यमंत्री बनाएंगे, इससे ज़्यादा सवाल ये गूंजेगा कि गहलोत सरकार को बीजेपी कैसे घेर रही है, कैसे उसको चुनावी शह और मात के अंदर वो पराजित करने की कोशिश कर रही है।
ठीक, बिल्कुल। अमूमन उसमें जो देखा जा रहा है कि जिस तरह से कानून को लेकर के कानूनी वर्किंग स्टाइल जो है, कानून का जो क्षेत्र है, मुख्यमंत्री गहलोत किस तरह काम कर रहे हैं, उस पर लगातार बीजेपी की ओर से सवाल उठ रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि आपने जैसे बताया कि जो मुख्यमंत्री गहलोत हैं वो गजेंद्र सिंह शेखावत पे सीधा उनका टकराव चलता है, तो सचिन पायलट ने पूर्व सीएम को ही क्यों टारगेट किया? क्या रीज़न थे? इससे पहले जब भी उन्होंने पत्र लिखे तो क्यों उन्होंने ये बात आगे नहीं बताई कि मैं मुख्यमंत्री गहलोत को पत्र लिख रहा हूं इन मुद्दों को लेकर के? आखिर चुनावी साल में ही इस मुद्दे को उठाना क्या बड़ा रीज़न है?
देखिए, हमने ट्रेंडिंग टॉक शो में आज का हमने रखा है कि ये सचिन पायलट का एग्जिट प्लान है वो तैयार हो रहा है। सचिन पायलट जैसे नेता, कद्दावर नेता, जनाधार वाले नेता, कांग्रेस अगर वो छोड़ रहे हैं या छोड़ने की मंशा है या वो बिल्कुल अलग सुर बढ़ा रहे हैं, अपने तेज कर रहे हैं, तो उसके पीछे जो रीज़न वो ये, ये है कि आ, उनको एक वाजिब कारण चाहिए, उनको नए मुद्दे चाहिए, ऐसे मुद्दे जो पिछले चार साढ़े चार साल की राजनीति के अंदर चर्चा में आ चुके हैं। अशोक गहलोत टकराव, मंत्री उनके होने चाहिए, पार्टी के अंदर संगठन के अंदर पदाधिकारी होने चाहिए, कार्यशैली, अधिकारी, ब्यूरोक्रेसी, तमाम चीज़ें उसके अंदर होती रही। अब वो मुद्दा चाहिए जिसके ऊपर गहलोत है वो एक तरह से लाजवाब हो जाएं, उनके पास में कोई जवाब ना रहे।
जवाब ना हो।
तो ये एक ऐसा मुद्दा है। ये बात सही है कि वसुंधरा राजे सरकार के खिलाफ जिस रूप में आरोप लगाए गए थे उस वक्त भारतीय जनता पार्टी ने करप्शन को के करप्शन को एक बड़ा मुद्दा कांग्रेस ने बनाया था, लेकिन उसके मुताबिक एक्ट नहीं हुआ, दोषियों के ऊपर कार्रवाई नहीं हुई। ये मुद्दा एक ऐसा है जो तमाम कांग्रेसमैन के जहन में भी है और ये सूट करता है सचिन पायलट को, क्योंकि वो इस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और वसुंधरा राजे के बीच में मिलीभगत है। इसको वो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उसने उन्होंने कहा कि लोगों के अंदर ये चर्चा है, तमाम वो इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, वो ये बताना चाहते हैं कि असली कांग्रेस है वो वो है जो बात मैं कह रहा हूँ, असली कांग्रेसमैन वो बात करना चाह रहा है जिसकी जो मुद्दे मैं उठा रहा हूँ।
बिल्कुल
इसलिए उन्होंने एक तरह से एक दिन का अनशन का ये दिन चुना है और एक दिन का जो अनशन है वो कई चीज़ें तय करेगा रौनक। पहला कि उनके साथ में कौन से नेता हैं, उस जाजम पर आकर कौन बैठता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। कई ऐसे चेहरे हैं जिनको मैं जानता हूं कांग्रेस की राजनीति के अंदर जो दोनों खेमों के अंदर संतुलन साधते रहे हैं, कई विधायक हैं दोनों खेमों में संतुलन साधते रहे हैं।
बिल्कुल।
ऐसे में उन नेताओं का भी परीक्षण हो जाएगा सचिन पायलट के साथ, उस एक तरह से उनका वो कर लेंगे।
कौन कौन होने वाला?
दूसरा जो न्यूट्रल फेसेस हैं, हरीश चौधरी है या दिव्या मदेरना है, वो क्या करेंगे, ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। ये धर्म युद्ध ऐसा है जो किसी को न्यूट्रल नहीं रहने देगा कांग्रेस के अंदर। या तो आप इस खेमे में होंगे या उस खेमे में होंगे, बीच का कोई रास्ता मुझे लगता नहीं है कोई। ये दोनों नेताओं की राजनीति और इनके बीच की जो खींचतान है वो कोई रास्ता आम कांग्रेस में इनके लिए छोड़ेगा नहीं कि वो न्यूट्रल भी रह सकें और संतुलन की बात कर सकें। अशोक गहलोत का जो स्टेटमेंट था, बीते दिनों में बड़ा महत्वपूर्ण था, जिसमें उन्होंने कहा कि सचिन पायलट अभी तक तो हमारे साथ हैं, इसलिए अभी तक तो पार्टी में हैं, इसलिए वो मेरे साथ हैं। तो ये जो लाइन है वो, वो उसी लाइन से मुझे एहसास हो गया था कि अभी भी जो दूरियां हैं वो कम नहीं हुई, बल्कि बल्कि बहुत ज़्यादा बड़ी हैं।
वो कम नहीं।
और अशोक गहलोत अब साफ तौर पर इशारा कर रहे हैं कि सचिन पायलट आज नहीं तो कल कांग्रेस के खिलाफ बगावत करेंगे या दूसरी पार्टी में जाएंगे या कांग्रेस में रहकर भी इस तरह से आवाज़ उठाएंगे कि उन पर कार्रवाई करने का दबाव है आला कमान के ऊपर हो जाए। आला कमान अभी तक फैसला नहीं कर रहा है। सचिन पायलट इंतजार कर रहे थे, सचिन पायलट अशोक गहलोत हैं, वो कुछ जवाब दें इस बात का इंतजार कर रहे थे। तो इंतजार की राजनीति का दौर खत्म हो गया कांग्रेस के अंदर। अब वो दौर है जिसमें सबको, सबके सामने तस्वीर है वो बिल्कुल साफ हो जाएगी। आला कमान को भी पता चल जाएगा कि सचिन पायलट किस हद तक अब जा रहे हैं, सचिन पायलट के साथ कितने लोग हैं। सीएलपी लीडर चुनने का जो एक, एक शक्ति परीक्षण था पायलट और गहलोत के बीच में, उसका दूसरा मुझे मुझे लगता है दूसरा दाव है कि कितने विधायक सचिन पायलट के साथ में जाकर बैठ जाते हैं 11 अप्रैल को सरकार के खिलाफ। तो ये बड़ा देखना दिलचस्प होगा। अब हर किसी के लिए अब इंतजार का वक्त नहीं है कांग्रेस के अंदर। तमाम जो व्यूअर हैं इस वक्त देख रहे हैं हमारा ट्रेंडिंग टॉक शो राजस्थान की राजनीति पर हम पिछले तीन दिन से बात कर रहे हैं, बड़ी संख्या में आप लोग देख रहे हैं। आप ज़रूर अपने विचार रखिए जो पूरा घटनाक्रम चल रहा है, क्योंकि आपके घटनाक्रम पर आप जो नज़र रखते हैं वो ही ट्रेंडिंग टॉक बनता है, वही बात होती है। आप जिन जिस तरह से हम लोग विश्लेषण कर रहे हैं, रौनक के साथ मैं विश्लेषण कर रहा हूं और हमारी पंजाब केसरी की टीम लगातार है वो कंटेंट दे रही है पॉलिटिकल, उस पर आपका राय देना बहुत ज़रूरी है। फेयर ओपिनियन दीजिए, सही या गलत आप तय कीजिए, लेकिन अपनी ओपिनियन रखिए। और राजस्थान में राजनीति की दिशा क्या होगी आने वाले वक्त में, इसको पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं बिटवीन the line हम, और आप भी उसी कोशिश का हिस्सा बन जाइए। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, शेयर कीजिए। राजस्थान की राजनीति में ये बड़ा घटनाक्रम है। जो राजनीति के करने वाले हैं वो तो राजनीति कर रहे हैं, लेकिन जो राजनीति को डिकोड करना चाहते हैं, जो राजनीतिक शास्त्र के विद्यार्थी हैं, उनके लिए इससे बेहतर कोई अवसर नहीं है। राजस्थान की राजनीति के अंदर जो घटनाक्रम चल रहा है, ज़रा बारीकी से देखिए। अशोक गहलोत क्या कर रहे हैं, सचिन पायलट क्या कर रहे हैं, वसुंधरा राजे क्या कर रही हैं, आला कमान कांग्रेस का, बीजेपी का क्या कर रहा है, राजस्थान में हो क्या रहा है उस वक्त में जब चुनाव के कुछ महीने ही शेष हैं। रौनक,
बिल्कुल ऐसे ही आप कॉपी पेन साथ में लेके बैठेगा, क्योंकि तमाम जो विश्लेषण की बातें विशाल करते हैं वो पॉइंट्स आपके आने वाली राजनीति की जो बुक्स है उसमें तो शायद ही आपको मिल पाए, बट जो गूढ़ नॉलेज जिसको हम कहते हैं गूढ़ ज्ञान, वो आपको यहाँ पर लगातार मिलता रहेगा। मेरा अब थोड़ा कांग्रेस से हटकर के सवाल रहेगा कि अब जब सचिन पायलट ने इतनी बड़ी बात कह दी है, ग्यारह तारीख को वो विरोध करने वाले हैं, तब बीजेपी की ओर से क्या रुख हो सकता है?
क्योंकि सबसे बड़ा अब विपक्ष का रहेगा कि विपक्ष क्या इस पर अपना एक्शन लेता है।
बीजेपी कुछ नहीं करेगी। बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हो सकता है कि उसको अंदरूनी मामला दिखाए, वो अशोक गहलोत के जो और गलतियां हैं उसको और उजागर करे, लेकिन सचिन पायलट की इस एक्ट को लेकर ज़्यादा कुछ कहने की स्थिति में है नहीं। और वो कहेंगे कि चूंकि पायलट को वहाँ पर जगह नहीं मिल रही है इसलिए हम पर आरोप लगा रहे हैं, तो बीजेपी तो यही कहेगी। मुद्दा ये है कि जिस तरह से एक्ट किया है सचिन पायलट ने आज, वो उस बात की तस्दीक करता है जो हम पिछले दो तीन एपिसोड से हम लगातार अपने व्यूअर को बता रहे हैं कि सचिन पायलट न तो कांग्रेस में रहना चाहते हैं इस इन हालात के अंदर, न बीजेपी में जाएंगे। उनको सबसे ज़्यादा मुफीद है वो लगता है वही वही बात कर रहे हैं जो hanuman beniwal करते हैं। hanuman beniwal कहते हैं कि गहलोत और वसुंधरा दोनों के अंदर गठबंधन है, मिलीभगत है, एक बार तुम सीएम एक बार हम सीएम, तो अलग अलग तरह के वो आरोप लगाते रहे हैं।
भाई बहन है दोनों।
उसी भाषा में उसी बोली के अंदर सचिन पायलट बोल रहे हैं। क्या राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के अंदर जाएंगे या सचिन पायलट अपनी नई पार्टी बनाएंगे? सवाल सिर्फ दो ही हैं राजस्थान की राजनीति के अंदर। और तीसरा सवाल ये कि क्या सचिन पायलट खुद छोड़कर जाएंगे या कांग्रेस आला कमान उनको कहेगा कि आप बहुत विरोध कर रहे हैं, गहलोत की बहुत मुश्किल आप पैदा कर रहे हैं, क्योंकि अगर आला कमान को सचिन पायलट के साथ खड़ा होना होता तो अब तक तो हो जाते, खासतौर से भारत जोड़ो यात्रा में जिस तरह से राहुल गांधी साथ लेकर चले, तब ये बिल्कुल मैसेज था कि राहुल गांधी फिर बैलेंसिंग एक्ट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज का जो पूरा खेल हुआ है, आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस रूप में मुखर होकर सचिन पायलट आए हैं, जो अंदर की बात है उसको वो सतह पर लेकर आ गए। उनको ये पता है कि अब मेरी कोहनी पे आप गुड़ नहीं लगा सकते मुख्यमंत्री पद का, अब आपको कोई निर्णय करना पड़ेगा, उस निर्णय को देखकर मैं अपना आप एक्ट करूंगा। सचिन पायलट के लिए do and die की पोजीशन है पॉलिटिक्स के अंदर। अगर वो चुप बैठ जाते तो बिल्कुल आ, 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 क्या कहेंगे हम, नाकाम नेता है वो माने जाते कि प्रतिशोध इस लेवल तक ले गए, इसके बाद भी कुछ नतीजा नहीं निकला। अगर वो इस तरह का प्रोटेस्ट नहीं करते तो एक बेचैनी रहती कार्यकर्ताओं और उनके समर्थकों के मन में कि हमने किस नेता को चुन लिया। उनके लिए स्टैंड लेना बहुत ज़रूरी है, नैतिक रूप से उनके लिए ज़रूरी है, उनकी राजनीति के लिए ज़रूरी है। उधर गहलोत है, वो कंफर्ट जोन में है, आला कमान की गुड बुक में है, अच्छा बजट उन्होंने दे दिया, अच्छा प्रशासन वो दे रहे हैं, नए ज़िले बना दिए, तमाम चीज़ें होंगी पाँच सात महीनों के अंदर वो जिस रूप में पूरा एक्ट करेंगे वो चुनाव जिताने की बात करेंगे। और अघोषित रूप से आला कमान ने सचिन पायलट की बात को ज़्यादा तवज्जो न देकर अघोषित रूप से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को फ्री हैंड दे दिया है राजस्थान कांग्रेस में।
चलिए, मेरा आपसे अंतिम सवाल एक और है कि इंतज़ार और सचिन पायलट दोनों एक साथ रहते हैं, क्योंकि जब घटनाक्रम हुआ था तब से लेकर अब तक सचिन पायलट केवल इंतज़ार कर रहे हैं। तो क्या ये डेफिनेटली मान लिया जाए कि ये जो अटैक इस समय किया है सचिन पायलट ने वो आखिरी होगा या फिर उसके बाद भी वो इंतज़ार को अपने साथ में लेकर चलेंगे?
नहीं, ये अब आखिरी है।
ये अब आखिरी है, हमने पहले भी लगातार इस पर बात की। चार साढ़े चार साल का इंतज़ार है उन्होंने किया है, धैर्य रखा है, संयम रखा है, व्यग्र भी हुए हैं, बेचैन भी हुए हैं, कुछ गलतियां भी हुई हैं मानेसर जाने से, लेकिन अब है वो निर्णय चाहते हैं और इसी निर्णय के प्रक्रिया के तहत अब वो टटोल रहे हैं कि 11 अप्रैल को मेरी जाजम पर कौन-कौन नेता आकर बैठता है, उसी से उनके आने वाले दिनों की राजनीति तय होगी। मुझे लगता है कि बेनीवाल समर्थक हैं, वो वहाँ पर आ सकते हैं और खुद hanuman beniwal बैठ सकते हैं, उनसे नैतिक समर्थन उनको दे सकते हैं। लेकिन जिस तरह से उन्होंने मुद्दा उठाया, उनको बीजेपी से भी कुछ समर्थन मिल जाता अगर वो मुद्दा गहलोत सरकार की बुराई का या उनके करप्शन का या उनके कथित मामलों को वो चुनते। उन्होंने मुद्दा चुन लिया वसुंधरा राजे को घेरने का। भारतीय जनता पार्टी अफोर्ड नहीं कर पाएगी। भारतीय जनता पार्टी कभी इस मुद्दे को लेकर सचिन पायलट को नैतिक या प्रत्यक्ष रूप से कोई समर्थन दे पाएगी, मुझे ऐसा लगता नहीं। तो अब उनका दाव सिर्फ उन्हीं नेताओं पर है जो कि अशोक गहलोत के विरोधी हैं, जो वसुंधरा राजे के विरोधी हैं और थर्ड फ्रंट की ओर जो इशारा किया जा रहा है लगातार राजस्थान की राजनीति में, जो दिल्ली में मुलाकात हुई थी hanuman beniwal के साथ, मुझे लगता है कि राजनीति का दौर है उसी तरफ जा रहा है राजस्थान में, खासतौर से पायलट के लिए।
फिलहाल राजस्थान की राजनीति 11 अप्रैल को ये निश्चित करेगी कि आखिर पायलट के साथ में कौन होता है कौन नहीं। फिलहाल विशाल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने तमाम हमारे व्यूअर्स को वो गूढ़ जानकारी दी जो राजस्थान की राजनीति में इस समय उनको होना ज़रूरी है, क्योंकि तमाम जब मैंने शुरुआत की थी तब भी मैंने एक बात कही थी कि ये शो आपके लिए है, क्योंकि आपकी जो भी नॉलेज आपको राजस्थान की राजनीति की चाहिए वो इस शो में आपको मिलेगी। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए पंजाब केसरी।